आर्मी, इतिहास, मैसोपोटामिया, लेखन, कला और सहरी जीवन के बारे में पूर में पढ़ा चुका हूँ, आज मैसोपोटामिया की संस्क्रिती में सहरों का क्या महत्त होता है, इसके बारे में आपको मैं समझाने जा रहा हूँ, मैसोपोटामिया की संस्क्रिती में सहरों के विकास के लिए कौन से तर्ट आवसक थे, कोई भी सहर का विकास जो होता है, उसमें मूलभूट कौन कौन सी चीज़े आवसक होती हैं, सहरों के विकास के लिए, संस्क्रिती के विकास के लिए, रानेतिक, रानेतिक जीवन महात्पूर होता है, समाजिक जीवन क्या होता है, सहरों में रानेतिक इस्था सक्षीत होना बहुत ज़रूरी है, रानेतिक जीवन से विक्ति अपने समाज के लिए, सहर के लिए, प्रसासन के लिए, महात्पूर होता है, समाजिक जीवन, समाजिक जीवन के लिए, महात्पूर होता है, निरुंकुष राच तंतात्मक सासन प्रणाली की प्रचलित थी, इस काल में राजा स्विच्थाधारी निरुंकुष और देवी अधिकारों से युक्त होता था, समाजिक जीवन की विशिष्थाएं होती हैं, मैसम बटामिया के समाज में वर्ग भेट, समाज इस्प्रक्ता तीन भागों में विभाजित था, प्रसम बर्ग को उच्च बर्ग कहा जाता था, जिसमें सासक, सामन्त, उच्चटगारी, बड़े जमिदार, प्रोहित लोग आते थे, जिति वर्ग को मध्यम बर्ग कहा जाता था, जिसमें किसान, सिल्पी, व्यपारी, आदी लोग आते थे, तिति वर्ग को निम्न वर्ग कहा जाता था, जिसमें दास लोग आते थे, मैसोपडामियां के समाज में इस सिवियों की दसा सम्मान्नी थी, समानते एक पत्नी बेवा की प्रथा प्रशलित थी, यद्वी समाज में दहेज का प्रचलन था, किन्तु समाज में पिता से प्लाप दहेज पर वधू का ही अधिगार होता था, मैसोपडामियां के लोग रहने के लिए इट के मकान बनाते थे, शिखनी मिट्टी की बनी हुई इट होती थी, इट मुख्यत कच्ची भी होती थी, लेकिन कहीं कहीं पक्की नीटों का भी प्रयोग किया जाता था, भवन निर्मान के लिए समय, हवा, रोशनी तथा जल का परयाप ध्यान रखा जाता था, इस सब्धा के अंतरगत, मकान, सुन्दर, कलात्माग बनाई जाते थे, मैसुर पढामिया के लोग कौन-कौन सा भोज़न करते थे, भोज़न में गेहू, जो, दूर, दूर से बने पदार, तथा, फलो आदी का प्रयोग करते थे, इसके अतरिक वे मास खाते थे, मचली का भी भोजन प्रयोग में करते थे, लोग सूती उनी वस्तो का प्रयोग करते थे वे लोग धेल की खाल से बने वस्तो का भी प्रयोग करते थे यहां के लोग आभूसर्ण स्षी थे ये लोग सोने चांदी के आभूसर्ण धारम करते थे। तीसरा है मैसोपटामिया की संस्किती में धारमिक, जीवन और मंदिर का क्या महत्त था। मैसोपटामिय के लोग अनेक देवी देवतान की पूजा किया करते थे। प्रस्टेव, ग्राम और सहर अपना देवता होता था। अधिकांच, देवी, देवता, प्रकातिक की सक्तियों के प्रतिनिदी माने जाते थे। उधारन, इनाना, प्रेम और युद्ध की देवी थी। जो डर शंद देवता के रूम में पूजे जाते थे। एनी लिल सुमेर में पूजे जाने वाले देवता में प्रमुक थे। इनको मानावता का स्वामी और राजाओं का राजा माना जाता था। विभिन देवी देवताओं के निवास के लिए बनाये गया मंदिर उनके घर होते थे। प्रारम में मंदिरों का निर्मान विशेर योजना के अंतर्णत किया जाता था। मंदिर का केंद्री कच देवी देवताओं के प्रत्रवा कच गर्वग्रह से जोड़ा होता था। कथा मंदिरों में दोनों तरफ गलियारे देवी देवता की प्रत्रवां घर की योजना शार किया जाने लगा। इस योजना के अंतरगत एक खुले आंगन के चारों और अनेक कम्रे बनाए जाते थे। इन मंदिरों में देवी देवताओं की मूर्ती के दर्सन सीधे नहीं होते थे। वहां ताक पहुचने के लिए आंगनों बाहरी कच्छों से होकर गुजनना पड़ता था। सभी मंदिर लगवाग एक जैसे ही बने होते थे। अता यह घर जैसे दिखते थे यह मानव जीवन से जोड़ी गतिविद्यों के केंड बिंदू थे। सुमेडिया के नगार राज्यों पर ऐसे राजाओं ने शासन किया जो पुजारी भी थे। कहने का तात्पर यह है कि एक ही वेक्ति पूजा एव शासक दोनों रूम में कार करता था। इससे इसपस्ट है कि मंदिर पूजा इससल के साथ-साथ पुजारी और शासक निवास इस्थान भी था। मेसोपटामिया के लोग मंदिर को भूमी तशा बहुमूल बस्वे दान को दिया करते थे। यहां के लोग देवी देवताव को प्रसंद करने के लिए भेड़ बकरी आदी पश्यों की बली चढ़ाते थे। मेसोपटामिया का आर्थिक जीवन कैसा था। मेसोपटामिया के लोगों का आर्थिक जीवन संपन और सुकी था। यहां की भूमी उपजाव होने के कारण यहां के लोगों का प्रमुख व्यवसाय क्रिशी था। गेहू जो और मक्का प्रमुख रूप से वगाई जाते थे। मेसोपटामिया के लोगों का दूसरा प्रमुख व्यवसाय पशू पालन था। इनके पाल्टू पशूव में गाय, बेल, भेड, बकरी, आदी प्रमुख थे। यहां के लोग संभध घोड़े से पर्चित नहीं थे। मेसोपटामिया में उद्योग धन्दे उन्नत अवस्ता में थे। मेसोपटामिया में के लोग अनेक प्रकार की दास्वकारिया भी जानते थे। कपड़ा बुर्ना इनका मुख उद्योग था। सोने, चांदी, तांबा, कासा और सीशा आधी वस्तों की अनेक वस्तों मेसोपटामिया में बनाई जाती थी। यहां के लोग शाक की सहायता से सुंदर बरतन भी बनाते थे। उर्ड्योग धंदे के साथ साथ यहां के लोग वैपार भी उन्नत अवस्ता में था। उनका वैपार पच्छिम में भूमर्द सागर वापूर में सिंदू नदी तक खैला हुआ था। यहां के लोग विदेशों से सोना चांदी तामबा बहमूल लकड़ी आदी मंगाते थे। अनाज आभूशन था सव्तन आदी विदेशों से भेजते थे। कानुन का निर्माण एवन संग्रहे। मेसोपोडामिया में ना केवल कानूनों का निर्माण किया जाता था अपत्र वेवी लोन के सासक हमुराभी द्वारा उन्हें भत्तर पर खुटबा कर संग्रहित भी किया गया। फ्रांशेशी पुरातत व्रिद को सूसा इरान की खुराई में हमुराभी की विधी सहिता प्राप्ट होई। यह विधी संक्रता पेरिश के लुवे संगराला में आज भी सुरच्छित है। इस विधी में सहिता की एक उत्तम अनुक्रती ब्रिटिस संगराला लंदन में भी विद्मान है। हमुरावी ने इस विधी सहिता को एक फट्तर पर खुटवाया था। काले रंगे इस फट्तर की उचाईए लगभाग आठ फिट थी। यह विधी संक्रता शच्छिता पंक्तियों में लिफिवर्द की गई थी। इसमें 280 धाराएं थी। इनकी प्रमुख विशेष्टाएं थी। नंबर एक है कानून अमीर वगरी सभी के लिए समान था। नंबर दो कानून को कोई भी अपने हाथ में नहीं ले सकता था। अपरादी को सजा देने का काम सरकार का था। नंबर तीन देळाला को जिनके पास पर्याप धन्था करजदारों को मुक्त धन्थन देने के लिए बाद किया गया। ताकि वे गुलामी से मुक्ति पास सके। चोठा सभी प्रकार के ठेकों के लिए नियम ने धारित किये गए थे पांचमा कज़ दार्व को रहात देने के लिए रहन रखने की प्रथा चालू की गई शटमा मौज़ा देने की प्रथा को भी लागू किया गया साथ मा रोजनदारी पर कार करने वाले श्रमेकों की मज़्दूरी स्टैगी गई आठमा नोकर तथा नोकर रखने वाले दोनों के लिए नियम बनाए गए नोमा व्याज की दड़े निधारित की गई दश्मा जहाद पर काम करने वाले श्रमेकों की फीश तथा कारीगरों की परिश्रिमिक दड़े भी संग्रहित्या दोरा निधारित की गई इस विजी सहिता में समाज के सभी समान अर्गारों वा नियमों की विवस्ता की गई इन कानूनों को लिपिवद करके विशाल समराज के जन समू में उन्हें लागू करना निशन वे महानकार था अब्बू राभी ने विधित सहिता बनाकर आज के विश्त को यह बताने के लिए मज़ूर कर दिया कि माना सर्वोस्ता सफरिबर है लेखनकला और साहित का विकास मैसोपटियमे की सभवता में लेखनकला का विश्कार महात्मून उपलब्दी थी मैसोपटियमे के लोग ने जिस लिपी का विकास किया उसे कीलाकार लिपी कहा जाता है इस लिपी का अविश्कार लगभग 3000 इस्यापूर में सुमेरिया के लोगों ने किया था इस लिपी में लगभाग 300 अच्छरते जिन्हों, चित्रों और संकेतों के माध्यम से व्यक्त किया जाता था इस लिपी को टिकनी मिट्टी की गीली तक्तियों पर नुकीली वस्तू कलम से लिखा जाता था सुमेरिया की धातू में एक ऐसा पुस्काला भी मिला जिससे 30,000 सक्तियों के क्रम उनसार रखा गया इस लिपी के अनेक लेग भी प्राप्थ हुए इस लिपी को एक अंग्रेज अधिकारी हैंडी राली संद ने सबसे पहले पढ़ा था कला का अभीकार मैसु पुडायमिया के लोगों ने स्थाफित कला के छेत में इस्थम महराब गुम्मद निर्माण का प्रयोग किया उन्होंने विशाल राजमहलो जिगुराट जैसे भव कलात्मक्रतियों का निर्माण किया यहां के चितकारों ने राजमहलो मंदिरों की दिवारों पर बिभिन चित्रों का सजीव अंकलन किया यहां के लोग पसू पच्छियों वा धर्म संबंदि चित अधिक बनाते थे इस सब्दा के विकास काली मूर्थियों का निर्माण भी हुआ इस काल में मुद्रन कला, कास्त कला, फनीचर, संगीत कला का भी विकास हो चुका था विज्ञान का विकास मैसोपडामिया के लोगों ने विज्ञान के छेत में बहुत प्रगती की थी यहां के लोगों ने गणित खगूल जोति ए औसती विज्ञान के छेत में उल्लेखनी नती की थी गणित के छेत में घट दासी में प्रणाली का अविस्कार यहीं के लोगों की देन थी जोतिस के छेत्र में भी यहां के लोगों ने महात्पूर्ट सफलताय प्राप्त की थी यहां के लोगों यहां के लोगों की उन्नती थी कि जोतिस के छेत्र में आके लोगों महात्पूर्ट सफलताय प्राप्त की और ये सूर्ष चंद्रवां ज्रहन की भविश्वाराणी करने में सच्छम थे, इसके अत्रिक विभानफ़कार के रसायनों और सवर्दियों का अविश्कार भी इन ही लोगद्वारा किया गया था.